जैन सातियों आप सभी का स्वारत है हमारे यूटूब चैनल सलेक्ट को आज का जो चैप्टर इस्टार्ट होने वाला वो प्रजनन तंत्र होता ठीक है जैसे माता पिता के द्वारा फिजीकले रिलेशन होता है उसके बाल जो न्यू जन्नेशन उत्पन होती है उसी को क्या बोलते है प्रजनन तंत्र है ठीक है है लिखेंगे इसको ऐसी प्रिक्रिया जिसमें माता पिता के द्वारा माता पिता के द्वारा योगमज का निर्माड होता है गैमेट है, योगमज को और क्या बोलते हैं, गैमेट बोलते हैं का निर्माड होता है प्रजनन्त तंत्र कहलाता है तंत्र कहलाता है, ठीक है अब देखेंगे योगमज क्या होता है जो योगमज होता है, इसको और क्या बोलते हैं, गैमेट भी बोलते हैं ठीक है, और भी नाम में आगे बताऊंगा ठीक है, जैसे किसी मादा का यानि किसी फीमेल का अंडाडू और मेल का सुक्राडू मिलता है ठीक है उसको क्या बोलते हैं गैमेट बोलते हैं, योगमज और इसी क्रिया को क्या बोलते हैं फर्टिलाइशन यानि के निसेशन बोलते हैं, ठीक है तभी कराऊंगा आगे, दिकत ना लो ओके, ओके यहां तो बताओ, किसी को दिकत तो नहीं है, ओके अब देखेंगे यो प्रजनन तंतर होता है, वो दो प्रकार का होता है, ठीक है कौन कौन सा लिखेंगे यह दो प्रकार का होता है टू टाइब ठीक है सेक्श्वल रिप्रोडक्शन ठीक है असेक्श्वल रिप्रोडक्शन प्रोडक्शन ठीक है, इसको क्या बोलेंगे इसको बोलेंगे लेंगिक प्रजनन ठीक है क्या बोलेंगे लेंगिक प्रजनन अब देखेंगे जो लेंगिक sexual reproduction होता है वो क्या होता है question पूछता है यह किसमे होता है किसमे होता है यह होता है आपका मनुष plus जानवर के अंदर मनुष जानवर के अंदर क्या होता है लेंगिक प्रजनन होता है ठीक है यह किसमे होता है देखो लेंगिक प्रजनन होता है तो क्या बनाएंगे योगमज का निर्माड करेंगे, ठीक है? किसका निर्माड करेंगे? योगमज का निर्माड करेंगे, ओके? योगमज का निर्माड करेंगे, करेंगे, पर इसमें ऐसा होता नहीं है, देखो, अग शेक्शुल रिप्रोडेक्श में ऐसा होता नहीं होता इसमें योगमज का निर्माड नहीं होता इसमें दोनों में यहीं औंतर है यहां तो बताओ किसी को कोई डाउट तो नहीं है नोट कीजिए फिर चलते आगे की तरफ आगे की तरफ चलते हैं हम लोग को प्रजनन तंत्र के बार में उसकी बार क्या पड़ेंगे नर प्रजनन तंत्र की बारे में ठीक है नोट कीजिए फिर चलते हैं आगे की तरफ आगे की तरफ आगे ठीक है ठीक है कुई वात नहीं कोई वात नहीं कोई बात नहीं पीडियो जाएगे आपको application पर मिल जाएगी कर देखते हैं अब डालें गे माधा प्रजणन तंत्र प्रजणन तंतर के बारे पड़ें पड़े गए मादा, प्रजनन, तंत्र, फीमेल, रिप्रोड़क्टिव, सिस्टम, जो मादा, प्रजनन, तंत्र होता है, यह भी दो टाइप का होता है, एक तो प्रात्मित, मादा, प्रजनन, तंत्र, ठीक है, और एक होता है, दो ती यह मादा, प्रजनन, तंत्र, ओके, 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 ठीक, यह टू टाइप का होता है, कि मेल कि मादा प्रिजन अंतंतर टू टाइप का होता है प्राइमरी सेक्ष और्गन प्राइमरी कि शेक्ष और्गन कि यह होता है सेकिंड्री टू टाइप का होता है क्वेशन क्या पुछता है इसमें जो हमारे मादा प्रिजन तंतर की अंदर प्राइमरी शेक्ष और्गन कौन सा होता है और सेकिंड्री शेक्ष और्गन कौन सा होता है इसको आप लोगों को बताना है कमेंट करके बताएए इसको इन्दी में क्या कहते हैं प्रात्मिक प्रात्मिक लेंगिंग अंग और इसको कहते हैं दुतियक दुतियक लेंगिंग अंग आपको पूछ लेगा कि मादा प्रात्मिक लेंगिंग अंग होता है यानि कि प्रामरी सेक्स औरगन होता है यह हमारी क्या है यह मादा प्रिजनन तंत्र का चित्र है ठीक है यह बाला अब इसमें पहले देखेंगे चित्र को आपको बड़ी द्यान से देखना है यह क्या होता है इसमें जिबाला वे जाएना, वे जाएना, ठीक है, और ये क्या होता है, ये बाला, ये होता है, ओबरी, ठीक है, ओबरी, अन्डा से, अन्डा से, ओके, और ये क्या होता है, सर्वेक्ष, यानिके ग्रीक, ओके, और ये क्या होता है, यूटेरस, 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 करवास है, ओके, यहां तो बताओ, किसी को दिकत तो नहीं है, वे जाएना, सर्वेक्ष, ओबरी, और यूटेरस, ठीक है, और ये, ये पाइप है, इसको क्या बोलता है, फोले, पियन, ट्यूब, फोले, पियन, ट्यूब, अंडबाहानी, नलिका, अंडबाहानी, नलिका बोलते हैं, इसको, यहां तो बताओ, पहले तो, यहां तक किसी को दिकत तो नहीं है, यहां तक किसी को दिकत तो नहीं है, ओके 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 कोई वात नहीं कोई वात नहीं यह सारी चीज़ा हमने देख लिया ठीक है अब देखेंगे प्राथ में लेंगे क्या होता है प्राथ में लेंगे अंग वह होता है जैसे हमारा ओवरी हो गया ओवरी से क्या बनता है हमारा जो ओवरी क्या बनाती है ओबम बनाती है यानि का अंडाडू बनाती है तो जो किस में आएगा प्राथ में लेंगे अंग में आएगा ठीक है इस्टार्टिंग वाला अगर जैसे ज़िए बनाने के बाद अंडाडू को सुक्राडू से जो मिलेगा तो किया बनाएगा, एक यूगमज बनाएगा, और किस में आता है? लमें आता हैं syteos6 बन रहा हैं यानि के बनने के बाद ही तो अधिल अध्यति जैसन हुआ ठीक है निसेस्टं उगण होगा तो आगा थे लेंग अंग में आएगा ठीक है यहां तर बताओं जिसी को दिक्कत तो नहीं कि को क्यों कि आधि कि लिख लो इसको जिब प्रजनन करते हैं करते हैं और में कुसमें कांट होता है जो बादवाकी क्या आते है आपका यह हो गया फॉलेपियन ट्यू में दोनों जो सुकूरांड यहां सबको मैं बताउंगां ओके यहां तक नूट कीजिए यहां तक आप नूट कीजिए ठीक है, इसको भी लिखे लो help करता है, किस में करता है? reproductive में, प्रजनन्द तंतर में help करता है, यह help करता है, reproduction में, reproduction, क्या करता है? help करता है, यह प्रजनन्द करते हैं, यह प्रजनन्द में help करते हैं, ठीक है? अभी मैंने बताया आप लोगों को ओके नोट कीजिए फिर चलते हैं आगे की तरफ आगे की तरफ चलते हैं हम लोग इसका नम बताईए जो अंडा से है न ये गरवासे जो जुड़ा हुआ है इस नली का नम बताईए आप लोग इस नली का नाम बताएंगे इस नली का नाम अंडा से से गरवा से जो जुड़ा हुआ है इस नली का नाम बताएंगे आप लोग इसका नाम है मैंसी बेरियम मेंब्रेंड क्या है मैंसी बोरियम मेंब्रेज मैंसी पोरियम मेंब्रेन ठीक है मैंसी वेरियम जिल्ली इसको मैंसी वेरियम जिल्ली बोला जाता है इस पार्टो के नाम भी पूछ लेता है यह क्या होता है यह क्या होता है इस जो आपके गरवास से अंडा से जुड़ा हुआ है इस नली को क्या कहते है मैंसी वेरियम मेंब्रेन कहते है जिल्ली कहते है ठीक है जो बच्चा रहता है हमारी कहां पर रहता है करवास है इसको गाउं में क्या बोलते हैं बच्ची दानी बगएरा बोलते हैं ठीक है अब नमबर वाई नमबर पढ़ेंगे अब ओके ओके-ओके ठीक ठीक अब डालेंगे हेडिंग आगे की अब डालेंगे फैलोपियन ट्यूब फैलोपियन ट्यूब की बारें पढ़ेंगे इसको क्या बोलते हैं अंड वाहनी न लिका वाहनी न लिका इसमें क्या होता ऐसा इसमें ऐसा होता है सवसे इंपोर्डेंट काम होता है इसके अंदर ठीक है सवसे इंपोर्डेंट काम होता है क्या होता है जैसे जैसे हमारा क्या हो गया यहां से हमारा इस परम इस परम चला गया ठीक है इस तरह से इस परम जाएगा जाएगा और यहां आए होके और इस नली में होके यहां से होके यहां से होके और यहां पर यहां पर क्या होगा इस परम मिलेगा यानि के सुक्राणू मिलेगा और यहां से ओवरी से क्या मिलेगा ओवम मिलेगा और दोनों का दोनों एक साथ मिल जाएंगे और इसी क्रिया को क्या बोलता औरुलने के बार्द किसका रूप ले लेता है यूगमच का रूप ले ले लेता है जाइगोड का रूप ले लेता है इसमें लिखेंगे पॉइंट वार्प्वांट की क्लिया और उसे चन की करिया is अंडवानी नलिका में होती है बहानी नलिका में होती है जरूली नहीं कि आपको निसेशन दे क्या दे सकता है इसको भी इंडवानी नलिका में होती है ओके ओके यहां तक बताओ किसी को दिक्कत तो नहीं है ठीक है ठीक देखो यहां से इस्परम गया हमारा यहां ओके ठीक है और यहां से ओवं से क्या मिला ओवरी से ओवं मिला तो क्या हो गया एक गैमेट का रूप ले लिया जैसे मेल का तो हो गया इस परमजाने के सुक्राड़ू सुक्राड़ू और फी मेल का क्या हो गया ओवम जाने का अंडाड़ू अंडाड़ू और दौनों ने किसका रूप ले लिया योग्मच का रूप ले लिया इसी को क्या बोलते हैं गमेट भी बोलते हैं ठीक है! याइगाट भी क्या बुलते हैं दूसरा नम अए जाइगॉट भी वाट भी बोलते हैं इसी को आपको घवरानी की जरूरत नहीं है योगंत दे Miya डिख ले यह जाइगोट देदे जिक्त वाली बात नहीं है इन सबीका जो, यू मज कहा मैं बनता है, अंडवानी नलका में बनता है, फाट आ यहां तो बताओ किसी diamond को कोई प्रोवलम थो नहीं, ठीक,ठीक, कि नोट कीजिए फिर चलते हैं आगे की तरह हमारा क्या हो गया हमारा हो गया हो गया हो ले पियन हो गया अब चलेंगे गर्वासे कि यो गर्वासे के अंदर क्या क्या है पड़ेंगे कर्वासे से पहले थोड़ा हम अंडाडू के बारें पड़ेंगे अंडासे के बारें ओवरी के बारें ओवरी डालो पहलें ओवरी इसको बोलता है अंडासे अंडासे जो ओवरी की संक्या होती है मादा के अंदर यानि के फीमेल के अंदर को कितनी होती है एक तो एक यह हो गई, एक यह हो गई, जाने के दो होती है, ठीक है, इनकी संक्या दो होती है, दो होती है, ठीक है, अब मान के चलो, एक महीने तो इस से ओबम बनेगा, और एकले महीने इस से बनेगा, एक महीने में केवल एक ओबरी से ही ओबम बनता है, ना के दोनों एक साथ बनते हैं, ठीक है, दुवारा से सुनो, पहले महीने इस में ओबम बनेगा ओबरी से, और दूसरे महीने इस में बनेगा, यानि के ए कि एक में में 1 उबरी किसे को बनता है ठीक है इनकी संक्यास दो होती है कि यहां तक कोई अब देखते हैं जो इसकी चितना होता है कि दो से तीन दिन तो से थे दिन भी छीवन काल होता है कि वीशनकाल होता है किन का होता है अंडाडू का कितना होता है इस परम का बताओ इस परम जाने कि सुक्राडू का करीबन 20 मिनट होता है 20 मिनट एवरेजम है वैसे एक मैक्जिमम एक दन सकता है जैसे हम यहां से दोनों का फर्टिलाइजेशन होगा तो 2-3 दिन इसका तो ओबम का तो 2-3 दिन होता है और इस परम का 20 मिनट होता है अगर इन दोनों के बीच में अगर यह हो रहा है 20 मिनट तक या 2-3 दिन के अंदर दोनों मिल रहे हैं तो क्या होगी फिमेल प्रगनेंट हो जाएगे ठीक है फिमेल प्रगनेंट हो जाएगे ओके देखो कितना इस्परम होना चाहिए प्रगनेंट होने के लिए कितने इस्परम की जरूरत है मातर एक इस्परम की आपको जरूरत है कैसे देखो यहां से बे जयना से बे जयना से इस्परम गया ठीक है उसट यहां टकरा के क्क्तम हो गए कुछ जाके इस में हो गए ऑंच जाके इसमें मिल गए तक क्योंकि एक क्योंकि ल memने यहां बनाता एक लगे उसमें आ सम या घया है रहाँ है उसी मिलेह और ऊसी क्या हो जाएगा या निकिरो हो जाएगा ओके ठेक ठेक यहां तब बताओ कि यहां तक किसी को दिक्कत कि यहां तक किसी को दिक्कत बता हो तो चलिए चलते हैं आगे की तरफ हो गया नोट कि हमने ओवरी के बारे में पढ़ लिया ठीक है कि अगर बताओंगा कोई दिक्कत नहीं है यह पीरेट्स बगेरा होते हैं वो कैसे होते बताओंगा आगे मैंस रिशन साइकिल का स्पेसल हैडिंग लेगी इसके बारे में भताओंगा ठीक है आगे कि तरफ है अब डालेंगे यूटरस यानि का गरवास है कि यूटरस गरवासे के अंदर ही हमारा बच्ची का विकास होता है, डबलब होता है, ठीक है, गरवासे के अंदर ही होता है, इसी क्या बोलते हैं, बच्ची दानी भी बोला जाता है, बच्ची दानी भी बोला जाता है, ओके, अब गरवासे की भी तीन परत होती हैं, कितनी परत होती हैं, तीन परत होती है, तीनों परतों के नाम, इसमें लिखेंगे, इनमें तीन परत होती है, तीन परत होती है, ठीक है, नमर एक, नमर वाई नमर डालेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, परमेट्रियम, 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 ठीक है, दूसरी का नाम डालेंगे, तीसरी का न दूसरी का नाम है एंडोमेट्रियम एंडो टीस्टियल का नाम डालेंगे मायोमेट्रियम मायो मेंट्रियम जांद इनमे देखेंगे कौंसी दाफ होती है कौन सी बीतर होती है, कौन सी बीच वाली होती है, ठीक है, बीच वाली कौन सी होती है, मिडल वाली तो ये होती है, अंदर वाली ये होती है, ठीक है, ये बार की परत होती है, ये अंदर वाली परत होती है, ये बीच वाली होती है, यानि के मिडल वाली है, मिडल, ठीक है, इन वाली होती है यह आउट वाली होती है अब क्वेश्चन क्या पूछा जाता है जो हमारे करवा से होता है इसमें कैंसर होता है बहुत ही आम बात है वो किस परत में होता है कैंसर किसमें होता है इसी में कैंसर होता है यहां से कुछ लिया जाता है यहां तक किसी भी साती का कोई डाउट किसी भी साती का कोई डाउट हो तो बताइए देखो हमने ओवरी के बारे में पढ़ लिया फैलोपीन ट्यू के बारे में पढ़ लिया यूटी रस के बारे में पढ़ ठीक है जो यूटी रस में जो बच्चा रहता है वो कितनी दिन तक रहता है कि यासी यहां से इसप्रम गए बहुत सारे मिलें आई जो गए vert, यहां पर क्या होगा? बच्चा भिकसित होने लगेगा तो क्या होगा? भिकसित होने लगेगा, दो क्या होंसे, यहां से बच्चि का भिकास होगा टपलफ होगा ठीक है पूरा विकास कहां पर होता है करवास है के अंदर होता है कर गican की यहां का यह तक किसी का ढौर तो नहीं है ना यहाँ की तरफ चले है इंदेर कोई वाकिन है अब चलेंगे प्रजनन के में जो मारा प्रजनन के अंदर हार्मोन निकलते हैं तो केस्प का निकलते हैं उनका काम क्या जो इसमें आपने देखा होगा ओवरी से ओवम जो अंडाडू बनता है वो किसी की कारण तो बनता होगा हां बनता हो किसकी कारण बनता है हार्मोन की कारण उनका बनता है अभी हम पढ़ने वाले हैं अंदा कि यह उग क्या घो मादा प्रजनन आरके मारा कि अन्दर पाइंडल्स कि आन्दर किकन्य हर्मोन पाए जाते था है रोइन फीन के निका और दूसरा कौन सा पाजाता प्रोजे इस्टेरोन हार्मॉन ठीक है अब पहले पढ़ेंगे एस्ट्रोजन हार्मॉन के बारे में ठीक है एस्ट्रोजन हार्मॉन इनका काम क्या है फिमेल के अंदर इन हार्मॉन का काम क्या है हार्मॉन ओके इनका काम क्या है एस्ट्रोजन हार्मॉन का काम क्या है है आप लोगों बतायेंगे कमेंट कर गें जो हमने अभी बताय था एस्ट्रोजन हार्मोन का काम जो है डों किया है अभी बताया है है जो ओरी से कारण से दुकर क यह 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 अधू बनाने कार्वत गा अंडाडू बनाने का कार्य करते हैं कार्य करते हैं और क्या करते हैं दूसरी नम्मर बताओ और क्या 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 है उनका और क्या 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 मैं यह प्रिष्ट का साइज बढ़ाने के काम करते हैं प्रिष्ट यानि कि इस तनों का साइज बढ़ाने में काम करते हैं आकार बढ़ाते हैं आकार बढ़ाते हैं और बताईए इनका काम क्या है और इनका काम क्या है कमेंट करके बताओ जो आवाज में जो बदलाब होता है इसी एक्स्ट्रोजन हार्मोन की कारण होता है आवाज में बदलाव आवाज में बदलाव ठीक है एक क्वेशन बताईए जो ओवरी से ओवम बनता है वो किस उम्र में बनता है वो बनता है करीबन 13 बर्स से 14 बर्स की उम्र में यह हार्मौन निकरनी लगता है एक्स्ट्रोजन हार्मौन और इसी की कारण क्या होता है अंडाणू बनते हैं और ब्रिष्ट का साइज बढ़ता है और आवाज में बदलाव आता है ठीक है और इसी की कारण एक चीज़ होती है जो हमारी मेंस जो मासिक दरम होता है एक्स्ट्रोजन हार्मौन नहीं निकलेगा तो यह काम नहीं होंगे ठीक है अगर यह काम नहीं होंगे तो क्या होगा हीमेल प्रगनेंट नहीं होगे ठीक है और इसी को गाव में बोलते हैं बाज बगएरा होता है बाज हो गई तो यह भी कारण हो सकते हैं और दूसरा कारण क्या हो सकता है जो बच्चे बगएरा नहीं होते हैं न हीमेल पर अगर आपका जो हेलोपियन लिटन्य प्रभाई पेंगे से यहां बच्चा भिक्षथ हो गया और यह पच्षा ले बाद यह बच्छा हो गया और यह подода है का चांस हो ति लुआ दॉक्टर क्या कर देता है कर देते ख्या है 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 ऑक झेजित यहां तक नोट कीजिए छलता है आगे की तरफражीimme लोग धर आगे की तरफ चलते हम लोग अ कंझे दूसरे हार्मॉन के बारे पढ़ेंगे प्रोजे इस्थे रॉन हार्मॉन के बारे में हम पढ़ेंगे कि ओके Celine ल्मी खेकर हार्मोन का एक ही काम है जैसे करवा सैλι मैं बच्छी का विकास कराने में जो मदद करता है वो प्रोजी इस्टेरॉन होता है ये खरब नाल होता है इस दो जम आनुट जालो प्रोजे इस्टेरॉन मेरे ये इस्टेरॉन हार्मॉन इसका काम देखेंगे क्या कर रहे हो कोई देखतनी पीडिया मिल जाएगी आपको प्लेश्टोप पर जाना है और एप्लीकेशन को डाउनलोड करना सालेक्ट को ओपीसियल की नाम से प्लेश्टोप पर मिल जाएगे और वहां से पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं इसका काम लिखेंगे गरवासे में प्लेसेंटा और योगमच का निर्माण करने में मदद करता है कि अधत करता है कौन करता है प्रोजे इस्टेरोन हार्मोन ठीक है प्लेसेंटा इसी के द्वारा किया जाता है बच्चे का जो बच्चे को खाना पीना जाता है ना प्लेसेंटा की द्वारा जाता है ठीक है बच्चे का जो बोजन जाता है प्लेसेंटा के द्वारा ही जाता है अब पढ़ेंगे जो पीरेट्स बगएरा होते ना उनके बारे पीरेट्स के बारे में हम पढ़ने वाले यहां तर नूट कीजिए फिच हैडिंड आते हैं पीरेट्स जो मेंशुरेशन साइकल बगएर होती है और जो फीमेल बगएरा होती है अब होती है ठीक है सब भी एसी वीडियों पढ़ने बाद नमबर बाद नमबर पढ़ेंगे ओके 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 ठेक ठेक कोई बात नहीं अब डालो M.C Mensuration cycle Mensuration Mensuration cycle Cycle Mensuration cycle मासिक दर्म होता है इसी को क्या बोलते है मासिक दर्म ठीक है इसी को मासिक दर्म भी बोलते है एक शेकें इंक डाल लेता हूँ थोड़ा यह तक आप बताएए जो Mensuration cycle होती है वो क्या होती है क्या होती है यह बताएए कृश्चन आप तो बताएं एक साल मैं कितनी भ़ार मेंसुरेशन सारे कित नीवार कि कितनी बार होती है थे रवार होती थे क्योंगे में तर्म होता है तो डिन का काउंट होता है इसी बज़े से यो एक साल में मास्त्य धरं थे बार आता है यहां तक बताओ ह multifoda ने अलो ठीक है अब तो ठीक है ना अब देखो जो मेंसुरेशन साइकल मासी तरम कैसे बनता है एक फीमेल के अंदर ठीक है जैसे मान के चलो माईना की स्काइब कोई भी माईना मान लो ठीक है कोई भी माईना हो सकता है जनवरी फरवरी जैसे जनवरी और फरवरी जैसे कोई 30 का होता है कोई 38 का होता है मान के चलो माईना है 30 का पहले तो क्या होगा तीन से चार दिन में अंडा बनेगा अंडा कब की बात कर रहा हूं है starting आपके MC पहली MC के बात जश्ट पहली MC के बात जो मासिक दरम बनता है तीन से चार दिन में अंडा बनेगा ठीक है तिर क्या होगा उसके बाद 14 दिन तक डबलब होगा 14 दिन तर क्या होगा अंडा अंडे का बिकास होगा ठीक है और तभी क्या होता है आपको पता है कौन सा हार्मोन निकलता है प्रोजे इस्टेरोन हार्मोन निकलता है ठीक है निकलता है तो क्या होता है 21 में दिन अगर 21 में दिन अगर 21 में दिन आपका अंडाडू और स्क्राडू मिल गए तो क्या होगा फिमेल प्रेगनेंट हो जाएगी अगर अंडाडू प्लस स्क्राडू 21 में दिन मिल गए तो क्या होगा प्रेगनेंट हो जाएगी मिला अगर मान के चलो 21 में दिन नहीं मिला यहां से इस्परम गया और यहां से ओवरी से ओवम बनके चला गया तो क्या होगा अगर मान के चलो इस्परम नहीं गया और अंडा यहां से होकर निकल गया तो क्या होगा वो ब्लड के रूप में बाहर निकलाएगा उसको इस्परम मिलेगा नहीं एकिसमे दिन तो एकिसमे दिन के बाद जैसे एगला भी आएगा जाने के एकिसमे दिन से गुजरेंगे 28 मां क्यों इसक द्रहक हो जाएगा जाने के मेंसुरेशन साइकल हो जाएगी मैं मेंसुरेशन साइकल हो हो जाएगी तो अगर 21 में जो आपका अंडाणू स्कराणू मिल गये प्रगन सौंद में तो ॥ीक हैं ओके नंगेम क्या हो इस रूप में बलड निकलता है जो अंडा होता है बलड की रूप में बाहर निकलता है यह रूप में बाहर निकलता है तेक है और एसी को क्या कहते है मेंचुरेशन साइकल यानिके मासिक दर्म ओके अलग से ब्लड नहीं निकलता है यह ब्लड का इरूप होता है ठीक है कि नहीं ओके यहां तो बताओ किसी को दिक्कत तो नहीं है ठीक है आप काउंट बगयरा कर सकते हैं जरूरी नहीं के तीज का महीना हो मान के चलो किसी का महीना साथ तारीक होता है साथ तारीक से लगालो 3-4 दिन अंडा बनेगा और 14 दिन में बेक्सेत होगा और यह तो हैं Salud को कि' मेरे यूटरस के अंदर बहुत ही पहुत ही कौमन बात है किस की कारण होता है चुंक से भन साफिता थां गंदे सोचाले में जो यूरिन बगएरा करने जाती है जा गंदा कपड़ा बगएरा यूज करती है तभी क्या होता है यूटरस में कैंसर होता है ठीक है नोट पॉंट लिखेंगे इसमें नोट पॉंट और इसका एक बैक्सिन बगएरा भी लगाई जाती है करीवन 24 से 28 साल म घर मेयला को लगवाना चाहिए है डंतर महेला को बैक्सिन लगवाणी चाहिए हम बता देंगे क्या नाम से भाटीक है का डालोड नोट पॉंट क्पॉंट uterus cancer cancer ठीक है और इसी को दूसरा नाम क्या है दूसरा नाम है kerbical kerbical cancer kerbical cancer इसको यूटरस cancer भी कहते है kerbical cancer भी कहते है kerbical cancer भी कहते है इसमें vaccine लगाई जाती है करीवन 24-28 बर्स के लगवर लगती है 24-28 बर्स के लगवर लगती है ठीक है vaccine उस vaccine का नाम बताई जो vaccine लगती है उसका नाम बताएंगे आप लोग नाम बताओ एक तो उता है HPV 16 और HPV 18 बर्स का नाम HPV 16 और HPV 18 यह बैक्चिन हर मैला को लगवानी चाहिए इस उमर में 24-28 साल की उमर में ठीक है इस cancer में जो होता है बच्ची दानी को क्या कर रिक किया जाता है काल दिया जाता है रेशाली बगार आपने सब्सक्राओं में और सारे लेडी जों को होती है कि इसकी कारण होती है जूटरस cancer ही बहते हैं उसको ठीक है कोई दिक्कत नहीं है जो आज की वीडियो में हमारा मादा प्रजनन्तंतर हो गया कंप्लीट कल की वीडियो में क्या पढ़ेंगे अगर इस चैप्टर से अगर किसी का कोई भी डाउट रह गया हो तो कमेंट करें उसका जवाब मिल जाएगा ठीक है मिलते हैं कल